हेलो प्यारे बच्चों बच्चों आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे class KG की worksheet number 24। तो बच्चों आज की इस वर्कशीट का टॉपिक है डे एंड नाइट, दिन और रात। बच्चों वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो बच्चों शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, बच्चों आपको आसमान में क्या-क्या दिखाई देता है? तो बच्चों क्या-क्या देखते हो आप आसमान में? तो आसमान में चांद दिखाई देता है, तारे दिखाई देते हैं और सूरज दिखाई देता है। अब बच्चों दिन में क्या दिखाई देता है और रात में क्या दिखाई देता है? तो दिन में सूरज दिखाई देता है और रात में चांद और तारे दिखाई देते हैं। दिन और रात के आसमान का क्या रंग होता है? तो बच्चों दिन के आसमान का रंग होता है नीला और रात में थोड़ा काला काला रंग होता है। चित्र में वैसा रंग भरो। अब ये ही रंग आपको नीचे चित्र दिया गया है उसमें भरना है। अब बच्चों सूरज में गोल्डन और चांद में सिल्वर रंग का कागज चिपकाकर सजा सकते हैं। तो बच्चों यहाँ पर आपको बादलों में तो आसमानी और काला रंग भरना है और जो सूरज है इसमें आप गोल्डन कलर का कागज चिपकाएंगे। बच्चे चांद की पिक्चर है, यहाँ पर आप सिल्वर कलर का कागज चिपकाएंगे। अब बच्चों क्वेश्चन नंबर टू है, दी गई पोयम को सीखो और मजे से गाओ। तो बच्चों यहाँ पर पोयम है, अब उसे हम सीखेंगे। What do you see up in the sky? तुम आसमान में ऊपर क्या देखते हो? One big sun shining at me, एक बड़ा सा सूरज जो चमकता रहता है। शाइनिंग शाइनिंग ला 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 ला, वो हमेशा चमकता ही रहता है। What do you see up in the sky? आप आसमान में क्या देखते हो? One big moon blinking at me, एक बड़ा सा चांद जो हमेशा मुझ पर ब्लिंक करता रहता है। ब्लिंकिंग ब्लिंकिंग ला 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 ला। What do you see up in the sky? तुम आसमान में ऊपर क्या देखते हो? Many stars twinkling at me, बहुत सारे सितारे जो कि हमेशा मुझ पर चमकते रहते हैं। ट्विंकलिंग ट्विंकलिंग ला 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 ला, जो हमेशा चमकते ही रहते हैं। अब बच्चों क्वेश्चन थ्री है, नीचे दिए चित्रों में सुंदर रंग भरो। इनमें से आप कौन से काम दिन के समय करते हैं उन पर सही का निशान लगाओ। तो बच्चों यहाँ पर कुछ चित्र हैं। अब देखते हैं बच्चों यहाँ पर दो बच्चे स्विमिंग कर रहे हैं। तो ये काम हम कब करते हैं? तो बच्चों ये काम हम दिन में करते हैं, इसलिए हम इस पर सही का निशान लगाएंगे। अब देखते हैं बच्चों अगले पिक्चर में क्या काम हो रहा है। तो बच्चों अगले पिक्चर में बच्चे पढ़ रहे हैं, तो पढ़ने का काम हम दिन में करते हैं। अब देखते हैं बच्चों अगली पिक्चर। अगली पिक्चर में कौन सा काम हो रहा है? बच्चे स्कूल जा रहे हैं, तो स्कूल भी हम दिन में जाते हैं। अब देखते हैं बच्चों अगली पिक्चर, इसमें जो लड़की है वो सो रही है। तो बच्चों हम सोते तो रात में हैं, दिन में नहीं सोते, तो इसलिए हम यहाँ पर क्रॉस का निशान लगाएंगे। अब देखते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर, इन चित्रों को ध्यान से देखो और इनके नाम बताओ। इनके नाम क्यू या क्वे की आवाज़ से शुरू होते हैं, जैसे कि क्वीन और क्विल। ऐसी दो चीज़ों के नाम बताओ जिनके नाम क्यू की आवाज़ से शुरू होते हैं। तो बच्चों ऐसे नाम हैं क्वाइट और क्विक। क्वाइट का मतलब होता है बिल्कुल शांत और क्विक बोलते हैं जल्दी को। अब ये पिक्चर में कौन है बच्चों? पिक्चर में ये है क्विल और ये है क्वीन। अब देखेंगे आगे, यहाँ दिए गए बड़े से क्यू में सुंदर रंग भरो। तो बच्चों ये क्यू है, इसमें आप सुंदर सा रंग भरेंगे। अब देखते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर फाइव। इन चित्रों को ध्यान से देखो और इनके नाम बताओ। इनके नाम आर या रे की आवाज़ से शुरू होते हैं, जैसे रैबिट, रिबन और रेन। ऐसी दो चीज़ों के नाम बताओ जिनके नाम आर की आवाज़ से शुरू होते हैं। तो ऐसे नाम है रोज, रोज मीन्स होता है गुलाब का फूल, और रन, रन मीन्स होता है दौड़ना। अब देखते हैं बच्चों पिक्चर में क्या है। ये क्या है बच्चों? रैबिट, रैबिट मीन्स होता है खरगोश, और ये है रेन, रेन मीन्स होता है बारिश होना। और तीसरा क्या है बच्चों? रिबन, रिबन बोलते हैं फीते को। अब देखते हैं बच्चों आगे, इस बड़े से आर में रेड कलर कीजिए। तो बच्चों ये आर है, तो बच्चों सभी इसमें रेड कलर अपने आप भरेंगे। अब देखते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर सिक्स, नीचे दी गई चीज़ों के नाम बोलिए। इन चीज़ों को इनके नाम की पहली आवाज़ यानी कि साउंड को पहचान कर सही अल्फ़ाबेट से मिलान करो। तो बच्चों अब देखते हैं फर्स्ट क्या है। फर्स्ट है ये फ्लावर। तो फ्लावर की स्पेलिंग किससे शुरू होती है? एफ से। दूसरे पिक्चर में है आउल। तो आउल की स्पेलिंग किससे शुरू होती है? ओ से। O W L, owl, owl means उल्लू। अब देखते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट पिक्चर में है प्लांट। ये पौधा है तो प्लांट की स्पेलिंग शुरू होती है पी से। अब देखेंगे बच्चों अगली पिक्चर में है कॉम्ब। कॉम्ब बोलते हैं कंघा करना, बालों में कंघा करते हैं जिससे उसे बोलते हैं हम कॉम्ब। तो कॉम्ब की स्पेलिंग शुरू होती है सी से, तो हम इसे सी से मिलाएंगे। अब देखते हैं बच्चों अगला चित्र किसका है। तो बच्चों अगले चित्र में है मैंगो। तो मैंगो तो सभी खाते हैं, तो मैंगो की स्पेलिंग होती है बच्चों एम से शुरू, तो हम इसे किससे मैच करेंगे? एम से। अब देखते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर सेवन, सही संख्या बोलो और नंबर्स को ट्रेस करो। तो बच्चों यहाँ पर नंबर्स लिखे हैं जैसे कि वन टू थ्री फोर, सभी ऐसे बोलेंगे और इन पर पेंसिल से दोबारा लिखेंगे। तो बच्चों ये सभी अपने आप करेंगे।
अब देखते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर एट, दोनों चित्रों में अंतर ढूंढो और निशान लगाओ। तो बच्चों इस चित्र में सन है, क्लाउड्स हैं, बकेट है, डक है। अब देखते हैं इस पिक्चर में क्या है। इस पिक्चर में बच्चों सन है, लेकिन सन में जो है आईज नहीं है, नोज नहीं है। दूसरा यहाँ पे दो बादल थे ऊपर की पिक्चर में, लेकिन इसमें एक ही बादल है तो यहाँ दूसरा है। अब तीसरे में यहाँ पर जो बकेट थी उसमें अंदर की एक किनारी थी, लेकिन इसमें नहीं है। और जो ये यंत्र है इसमें भी अंदर की किनारी बनी हुई है, तो जो ऊपर थी लेकिन इसमें नहीं है। अब जो डक है, डक की ऊपर के पिक्चर में जो बीक होती है, चोंच होती है, वो थी लेकिन इसमें नहीं है। तो ये सभी अंतर दोनों चित्रों में हैं। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.